ओके फ्रेंड्स, अगर आपके पास dream 11 है और आप dream 11 खेलना शुरू किए हैं तो खेलना शुरू किए हैं तो उसमें जो आप कोई भी टीम लगाते होंगे तो टीम लगाने के साथ ही जब आप टीम बनाते टीम बनाने के लिए जा रहे होंगे तो सब आपको आपको किसी किसी प्लेयर में शो कर रहा होगा played last match, played last match, played last match. उसके ये विकेट कीपर और बैट्समैन में आपको देखने को मिल जाए कि यहाँ पे आपको शो हो रहा होगा प्लेड लास्ट मैच और प्लेड लास्ट मैच। इस तरह से ऑलराउंडर में भी आपको देखने को मिल जाएगा और किसी किसी में नहीं दिख रहा होगा और किसी किसी में दिख रहा होगा। इस तरह से आपको बॉलर में भी इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिल रहा होगा। तो इसका क्या मतलब होता है dream 11 में? तो गाइज़ इसका ये मतलब होता है कि इससे पहले जो मैच हुआ रहेगा इस दोनों को टीम, दोनों की टीमों के बीच में मैच जो हुआ होगा उसमें जो प्लेयर खेले होंगे इससे पहले मैच में, तो उसका यहाँ पे आपको शो कर जाएगा कि प्लेयर लास्ट में, मतलब ये इससे पहले जो मैच हुआ है उसमें ये खेल चुके हैं। इस तरह से या बॉलर में हो या ऑलराउंडर में हो या विकेट कीपर में हो, और जिसमें भी यहाँ पे आपको नहीं शो हो रहा होगा, जैसे कि यहाँ पे कुछ शो नहीं हो रहा, मतलब प्लेयर लास्ट मैच नहीं है, तो इससे ये अंदाज़ा लगता है कि इसके इससे पहले जो मैच हुआ था उसमें इस प्लेयर को चांस नहीं मिला था और ये प्लेयर इस इससे पिछले मैच में नहीं खेले थे, और जिस पे लास्ट प्लेयर लास्ट मैच का है वो प्लेयर खेल चुके हैं मतलब पिछले मैच में। तो इस तरह से आप पता कर सकते हैं कि आपका जो प्लेयर लास्ट मैच है इसका क्या मतलब होता है। तो आपको पता हो गया कि जो प्लेयर लास्ट मैच है वो क्या होता है, कौन इससे पहले मैच में कौन खेला और क्या नहीं खेला, यही होता है और इसका और इससे ज़्यादा कोई मतलब नहीं होता है।